स्टूडेंट्स, आज की क्लास में जो हमारा लेसन टू है, भिन्न एवं दशमलव, भिन्न एवं दशमलव की जो प्रश्नावली है, प्रश्नावली 2.1 के सवालों को सॉल्व करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, इससे पहले जो हमारी भिन्न है, भिन्न क्या होती है, हम लोग इसको समझ लेते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं भिन्न क्या है। आप समझिए, हमारे पास कोई भी चीज़ संपूर्ण है, ठीक है। संपूर्ण का मतलब जैसे हमने उदाहरण के तौर पर यहाँ पर एक वृत्त लिया है, ये जो हमारा वृत्त अभी क्या है, संपूर्ण है, तो यानी कि और कितना है, एक है, तो ये अभी क्या है, संपूर्ण है। अगर हमारे पास कोई भी संपूर्ण है, उस संपूर्ण को यहाँ पर आप देखिए हमारा संपूर्ण है, ये जो हमारा संपूर्ण है, इस संपूर्ण को हमने दो बराबर भाग में बांट दिया है। ए वाला भाग बराबर है इस वाले भाग के। अब इन दोनों भागों में से अगर हम एक भाग लें, देखिए जैसे ये दो भाग हो गया, एक भाग ए हो गया, एक भाग ए हो गया, इनमें से ये जो छायांकित भाग है, अगर हम लोग इस छायांकित भाग को भिन्न के रूप में लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे? अब आप लोग ध्यान से देखिए, ये छायांकित भाग है, इस छायांकित भाग को हम लोग भिन्न के रूप में लिखना चाह रहे तो कैसे लिखेंगे, आप समझिए। ये जो हमारा संपूर्ण है, इस संपूर्ण को हमने कितने बराबर भाग में बांटा है, एक दो बराबर भाग में बांटा है, तो दो को आप बटे में लिख दीजिए, और कितना भाग ले रहे हैं, एक भाग, तो यहाँ पर आप वन लिख दीजिए। तो छायांकित भाग को हमने भिन्न के रूप में लिखा तो हमारे पास क्या आ गया, एक बटे दो। चलिए हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं और इसको भी समझने का प्रयास करते हैं। आप समझिए, हमने यहाँ पर क्या लिया, एक आकृति ले ली ऐसे। अब ये जो हमारी आकृति है, इसको समझिए हमने चार बराबर भाग, अभी अब तक आकृति हमारी कैसी थी, संपूर्ण थी, यानी कि कोई एक चीज पूरा था, ठीक है। पूरा का मतलब आप समझते हो ना, पूरा आधा समझते हो ना, तो हमारे पास कोई चीज थी जो पूरा थी, संपूर्ण थी। अब ये जो संपूर्ण वस्तु थी हमारे पास, उस संपूर्ण वस्तु को देखिए हमने चार बराबर भाग में बांट दिया, ठीक है। ये जो हमारा संपूर्ण था, इस संपूर्ण को हमने चार बराबर भाग में बांट दिया है। अब आप समझिए, इसमें ये जो छायांकित भाग आप देख रहे हो, अगर इस छायांकित भाग को हम भिन्न के रूप में लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखेंगे, आप बताइए। छायांकित भाग को भिन्न के रूप में कैसे लिखेंगे? अभी अभी हमने आपसे बताया कि ये जो हमारा संपूर्ण है कितने बराबर भाग में बट रहा, तो आप सोच करके बताइए, एक दो तीन चार, ये जो हमारा संपूर्ण है वो चार बराबर भाग में बट रहा है। तो कोई संपूर्ण जितने बराबर भाग में बंटता है वो हमारा हर में जाता है। आप लोग भिन्न में समझते हैं ना, अगर हम एक भिन्न की बात कर रहे हैं तो उस भिन्न को कैसे लिख, लिख, लिखते हैं, अंश बटे में हर, ठीक है। ऊपर अंश होता है, नीचे हर होता है। तो ये जो हमारा संपूर्ण है जितने बराबर भाग में बट रहा है उसको हर में लिखते हैं। अब देखिए इसमें से हम कौन सा भाग ले रहे हैं, छायांकित भाग के लिए लिखना चाह रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, एक बटे में चार। चलिए अब हम लोग एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। आप समझिए, हमने यहाँ पर एक आकृति ली है, ये हमारी क्या है, एक संपूर्ण आकृति है, कोई संपूर्ण वस्तु है, ठीक है। और ये जो संपूर्ण है इसको हमने कितने बराबर भाग में बांट दिया है, देखिए कितने बराबर भाग में बांटा है, ये सारे भाग बराबर है, आप समझना, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो छायांकित भाग आप देख रहे हो, इस छायांकित भाग के लिए हम भिन्न लिखना चाह रहे हैं, कैसे लिखेंगे आप बताइए, कैसे लिखेंगे। देखिए अब भिन्न के रूप में आप इस छायांकित भाग को कैसे लिखोगे, तो सबसे पहले आपको क्या देखना पड़ेगा कि ये जो हमारा संपूर्ण है आयत, ये कितने बराबर भाग में बटा है। तो आप देखिए कितने बराबर भाग में बटा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह बराबर भाग में बटा है। तो कोई संपूर्ण जितने बराबर भाग में बंटता है उसे हम कहाँ पर रखते हैं, हर में। अब जितना भाग लेते हैं उसे हम कहाँ पर रखते हैं, अंश में। तो एक दो तीन चार भाग छायांकित है, तो इसे क्या लिखेंगे, चार बटे बारह, ठीक है। चलिए एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। आप समझिए हमारे पास कोई इस तरीके से है, वृत्त है, और इस वृत्त को हमने क्या किया है, अब आप लोग समझ गए होंगे कि हम लोग कैसे भिन्न के रूप में लिखते हैं। अब यहाँ पर आपको बताना है छायांकित भाग के अलावा जो भाग है, ठीक है, उसको हम भिन्न के रूप में लिखना चाह रहे हैं। छायांकित भाग के अलावा बचे भाग का भिन्न। अब आप बताइए कैसे लिखेंगे स्टूडेंट। देखिए हमने क्या कहा कि सबसे पहला जो हमारा संपूर्ण है उस संपूर्ण को कितने बराबर भाग में बांटा जा रहा है, जितने बराबर भाग में बांटा जाएगा उसे हम हर में लिखेंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बराबर भाग में बांटा जा रहा है तो आठ हम हर में लिखेंगे। अब देखिए छायांकित भाग के अलावा कौन सा भाग है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यही व्हाइट वाला जो भाग आप देख रहे हो हमें यही तो लेना है, क्योंकि हम छायांकित भाग के अलावा जो बचा हुआ भाग है उसका भिन्न लिख रहे हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा, सात बटे आठ। ये बात आप लोग समझ गए होंगे। चलिए एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं, उसके बाद हम लोग अपनी प्रश्नावली पर चलेंगे। आप लोग कॉन्सेप्ट को समझ पा रहे होंगे। चलिए समझिए, हमारे पास कोई एक संपूर्ण इस तरीके से, ठीक है, और इसी के जैसा कोई दूसरा संपूर्ण यहाँ पर है, ऐसे है, ठीक।
ये संपूर्ण है, ठीक है, और यहाँ पर ये भाग छायांकित है, ये हमारा संपूर्ण छायांकित है। अब आप इसको कैसे लिखोगे? अगर हम इसमें इसको जोड़ें तो आप कैसे जोड़ोगे? देखिए ये तो हमारा संपूर्ण है तो इसको लिखिए वन, ठीक है, प्लस अब ये जो हमारा संपूर्ण देख रहे हो आप, इस संपूर्ण को कितने बराबर भाग में बांटा गया? चार बराबर भाग में बांटा गया, तो बटे में चार लिख दीजिए। और यहाँ पर देखिए छायांकित भाग के लिए हम भिन्न लिख रहे हैं, तो कितना भाग ले रहे हैं? एक, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? वन प्लस वन अपॉन में फोर, ठीक है। और इसको अगर आप लिखना चाहें भिन्न के रूप में, चार एक के चार, चार एक के चार, एक पाँच बटे में चार। समझ गए स्टूडेंट? चलिए अब आगे देखते हैं। अब आप समझिए हमारे पास कुछ इस तरीके से है, कुछ इस तरीके से वस्तुएं, सारी वस्तुएं क्या हैं? बराबर हैं। इस तरीके से तीन वस्तु हो गई, ये हमारी संपूर्ण है, ये भी हमारी क्या संपूर्ण है, ठीक है। और समझिए इसको हमने कितने बराबर भाग में बांट दिया? दो, तीन बराबर, चार बराबर भाग में बांट दीजिए, ठीक है। और इसमें से हम ये भाग ले रहे हैं। अब इसको अगर हम लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखेंगे? अगर गुणा के रूप में लिखना चाह रहे हैं, गुणनफल के रूप में लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखेंगे स्टूडेंट? कैसे लिखेंगे? देखिए दो भाग संपूर्ण है तो दो गुणे, यहाँ पर देखिए इसको कितने बराबर भाग में बांटा गया? चार। कितना भाग ले रहे हैं? एक, तो दो गुणे एक बटे चार, यानी कि इसे हम क्या लिख सकते हैं? दो बटे चार, ठीक है। तो अगर स्टूडेंट आप ऐसा करोगे तो आपका क्या हो जाएगा? गलत। तो ऐसे आपको मल्टीप्लाई नहीं करना, ठीक है। देखिए अब इसके भी आप चार भाग करिए, हमने ऐसे चार भाग किया और इसमें भी आप चार भाग करिए, ठीक है, चार भाग हो गया। अब आप लोग ध्यान से देखिए, चार भाग ए, सारे भाग बराबर है, ठीक है, चार भाग ए, चार भाग ए, आठ भाग हो गए, लिखिए। या फिर आप ऐसे लिख सकते हो वन, भाई इसका संपूर्ण है प्लस वन, ए भी हमारा क्या है? संपूर्ण है। और इसमें से हम कितना ले रहे हैं?
चार भाग में से एक भाग ले रहे हैं, ठीक है। तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू प्लस वन अपॉन में फोर, चार दूनी आठ, एक नौ बटे चार, ठीक है। और अगर आप इसको हल करोगे तो आपको यही मिलेगा। देखिए चार दूनी आठ, एक बचा तो एक नौ बटे में चार। इसके कहने का मतलब क्या हो गया, दो सही, यानी कि दो भाग हमारे कैसे हैं, सही हैं, और चार में से एक भाग हम ले रहे हैं, ठीक है। दो सही है, उसका दो सही भाग है, उसके बाद एक बटा चार, ठीक है, यानी कि दो संपूर्ण और तीसरे का एक बटे चार ले रहे हैं। इस तरीके से जब हम भिन्न के रूप में लिखते हैं तो हमारी मिश्र भिन्न होती है। नाम आप लोग समझते रहिए, मिश्र भिन्न, ठीक है। आपने इसके इसको किस रूप में लिखा समझिए, आपने योग किया है, ठीक है। चलिए गुणनफल वाला हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। आप समझिए कि आपके पास कुछ इस तरीके से है, कोई भी आर्टिकल आप वस्तु ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने वस्तु ले ली, ठीक है। सारे कैसे हैं, एक जैसे ही हैं, सारे एक जैसे ही हैं, ठीक है। और इसमें से हमने क्या किया, इसको दो बराबर भाग में बांट लिया, इसको भी हमने दो बराबर भाग में बांट लिया, इसको भी हमने दो बराबर भाग में बांट लिया। अब देखिए ए भाग हमारा क्या है, छायांकित है। इसमें ए भाग भी हमारा क्या है, छायांकित है। ए भाग क्या है, छायांकित है। अब देखिए कितने भाग हैं छायांकित वाले, भाई इसमें एक दो में से एक भाग छायांकित है, इसमें भी और दो में से एक भाग छायांकित है, इसमें भी क्या है, दो में से एक भाग छायांकित है। तो इसे हम क्या लिखेंगे बताइए, एक दो तीन है और सबका क्या है, एक बटे दो, क्योंकि एक बटे दो ए भी है, एक बटे दो ए भी है, एक बटे दो ए भी है। तो इसे हम क्या लिखेंगे, तीन गुणे, भाई तीन है ना एक जैसे, तो तीन गुणे एक बटे दो, और इसे हम कर सकते हैं तीन बटे में दो, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल और आपको दिखाते हैं, उसके बाद हम लोग चलते हैं प्रश्नावली पर। आप लोग भिन्न क्या है इस बात को समझ गए होंगे। समझिए, इसको हमने चार बराबर भाग में बांटा, ये भी हमारा चार बराबर भाग में बट गया है, ये भी हमारा चार बराबर भाग में बट गया है, ठीक है। अब एक जैसी कितने वस्तुएं हैं, तीन हैं, और सबका हम कितना ले रहे हैं, देखिए इसमें चार में से कितना ले रहे हैं? दो भाग। चार में से दो भाग लिए और सब में से यही काम कर रहे हैं, चार में से दो भाग, चार में से दो भाग। कितनी बार? तीन बार। चार में से दो भाग ना, देख लीजिए, तीन बार ले रहे हैं, चार में से दो भाग, चार में से दो भाग, चार में से दो भाग, ठीक है। तो तीन गुणे दो बटे चार ऐसा हम लिख सकते हैं। और अगर आप लोग हल करें इसको तो क्या हो जाएगा? तीन दूनी छः बटे में चार, और इसको सॉल्व करेंगे दो तिया छः, दो दूनी चार, हमारे पास क्या आ जाएगा? तीन बटे में दो। और अगर आप इन सबको एक रिजल्ट के रूप में लिखना चाह रहे हैं, चित्र बना करके देखिए, इसको सॉल्व करेंगे आपके पास क्या आएगा? दो एक के दो, एक तीन बटे दो, यानी कि आपके पास एक ऐसा चित्र बनेगा कि जो संपूर्ण होगा, ठीक है। एक भाग संपूर्ण होगा और जो दूसरा बनेगा वो क्या हो जाएगा? आधा। इतना आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। देखिए इसमें ये यहाँ पर चिपका देंगे पूरा भाग और ये आधा, यही हमारा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो चलिए प्रश्नावली पर चलते हैं, चीजें आप लोगों को बेहतर समझ में आएंगी। तो स्टूडेंट तो स्टूडेंट चलिए हम लोग प्रश्नावली 2.1 को ध्यान से देखते हैं। इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, ए से डी तक के रेखा चित्रों में निम्नलिखित को कौन दर्शाता है। यहाँ पर ये जो दिया गया है ना, इसको ए से डी तक में कौन दर्शा रहा है। जैसे यहाँ पर दो गुणे वन अपॉइंट फाइव है, दो गुणे एक बटे पाँच है, तो दो गुणे एक बटे पाँच के लिए आप कौन सा रेखा चित्र प्रयोग करोगे। तो आप देखिए सबसे पहले आप यहाँ देखोगे एक बटे पाँच है, यानी कि पाँच कोई संपूर्ण है जिसको पांच बराबर भाग में बांटा गया, ठीक है। कोई भी संपूर्ण हो सकता है जिसको पांच बराबर भाग में बांटा गया, पांच बराबर भाग में से एक भाग लिया गया। सबसे पहले आप देखिए पांच बराबर भाग में कहाँ बटा हुआ, यहाँ तीन है, यहाँ दो है, यहाँ चार, यहाँ पांच, तो ये हमारा हो सकता है, ठीक है। देखिए पांच भाग में से कितना भाग लिया जा रहा है, एक बटे पाँच। भाई पांच में से एक बार एक लिया जा रहा है, इसमें भी क्या हो रहा है, पांच भाग है और पांच भाग में से एक भाग लिया जा रहा है, एक बटे पाँच कितनी बार है, दो बार, तो दो गुणे एक बटे पाँच को कौन दर्शा रहा है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो लिख लीजिए ऑप्शन नंबर जो हमारा डी है। जो पहला है, पहले को कौन दर्शा रहा है, डी। चलिए दूसरे की बात करते हैं। दूसरे में ध्यान से देखिए, दो गुणे एक बटे दो, ठीक है, दो गुणे एक बटे दो। आपको देखना पड़ेगा कि ऐसी कौन सी आकृति है, कौन सा रेखा चित्र है जिसको दो बराबर भाग में बांटा गया और एक भाग लिया जा रहा है, कितनी बार, दो बार। तो यही दिख रहा है आपको, इसे दो बराबर भाग में बांटा गया, इसे दो बराबर भाग में बांटा गया, तो इसके लिए प्रयुक्त भिन्न क्या हो जाएगी, एक बटे दो। ये भी एक बटे दो है, एक बटे दो कितनी बार ले रहे हैं, दो बार, तो दो बार का मतलब दो गुणे एक बटे दो, ठीक है। तो हमारा जो बी नंबर है वो सेकंड को दर्शा रहा है, ठीक है। तो सेकंड के लिए आप क्या लिखोगे, बी। चलिए तीन गुणे दो बटे तीन, अब आप देखिए दो बटे तीन कितनी बार? तीन बार। तो यहाँ पर देखिए इस संपूर्ण को तीन बराबर भाग में बांटा गया है और कितना भाग लिया जा रहा है? दो भाग। तो दो भाग लिया गया, तीन बराबर भाग में बांटा गया, दो भाग लिया गया, दो भाग लिया गया, कितनी बार है दो बटे तीन? दो बटे तीन, दो बटे दो, तीन, दो बटे तीन, तीन बार है, यानी कि तीन गुणे दो बटे तीन, ठीक है। आप देखिए थर्ड नंबर को ए रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। चलिए चौथे पे ध्यान से देखते हैं, एक बटे चार संपूर्ण है कोई जिसे चार बराबर भाग में बांटा गया है, चार बराबर भागों में से एक भाग लिया जा रहा है, कितनी बार? तीन बार। तो एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार कितनी बार है? तीन बार। तीन बार का मतलब तीन गुणे एक बटे चार। तो हमारा जो चौथा है उसके लिए कौन सा करेक्ट है? उसके लिए कौन सा रेखा चित्र प्रयोग होगा? सी वाला। तो समझ गए स्टूडेंट। चलिए अब हम लोग इस दूसरे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं दूसरे नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। ए से सी तक कुछ चित्र दिए गए हैं, बताइए उनमें से कौन निम्नलिखित को दर्शाता है। तीन गुणे एक बटे पाँच बराबर तीन बटे पाँच, ठीक है। तीन गुणे एक बटे पाँच यानी कि एक बटे पाँच कितनी बार? तीन बार। तो और कोई संपूर्ण है जिसे पांच बराबर भाग में बांटा गया है, एक भाग लिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले इस भिन्न पर ध्यान दीजिए, पांच बराबर भाग में बांटा गया, एक भाग लिया जा रहा है, तो कहाँ पर है? यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पांच बराबर भाग में बांटा गया है और कितना भाग लिया जा रहा है? एक भाग। तो भिन्न क्या हो गई? एक बटे पांच। कितनी बार है? एक दो तीन बार है, एक दो तीन बार है। रिजल्ट कितना रहा? तीन बटे पांच। देखिए एक दो तीन चार पांच भाग है, पांच भाग है, पांच भाग में से तीन भाग लिया जा रहा है, तो यानी कि यही वाला हमारा क्या है? प्रयुक्त होगा, ठीक है। लिख लीजिए जो हमारा सेकंड नंबर है, नंबर वन के लिए कौन सा रेखा चित्र प्रयोग हो रहा है? सी वाला। बात समझ गए स्टूडेंट। चलिए इस दूसरे पर चलते हैं। दो गुणे एक बटे तीन, एक बटे तीन पर सबसे पहले आपका ध्यान जाना चाहिए कि कोई संपूर्ण है जिसे तीन बराबर भाग में बांटा गया है। तो यहाँ पर, हाँ यहीं पर देखिए, ये हमारा संपूर्ण कितने बराबर भाग में बांटा गया? तीन, तीन बराबर भाग में बांटा है और एक भाग लिया जा रहा है। तो यहाँ पर भी देखिए एक भाग लिया जा रहा है, एक भाग लिया जा रहा है ना, कितनी बार? दो बार, दो बार एक बटे तीन, तो दो गुणे एक बटे तीन बराबर दो बटे तीन। देखिए तीन भागों में से दो भाग लिया जा रहा है, तो हमारा कौन सा है? दूसरे के लिए ए वाला।
स्टार्टिंग में जो मैंने आपको समझाया है, अगर वो आप लोग समझ गए तो इस क्वेश्चन को आप लोग कर ले जाएंगे। चलिए देखिए तीसरे में तीन गुणे तीन बटे चार कोई संपूर्ण है जिसे चार बराबर भाग में बांटा गया, एक दो तीन चार बराबर भाग में बांटा गया है, चार बराबर भाग में बांटा गया है। कितना भाग लिया जा रहा है? तीन भाग लिया जा रहा है। तो एक दो तीन भाग में लिया जा रहा है, एक दो तीन, एक दो तीन भाग लिया जा रहा है। तो इसके लिए भिन्न क्या हो जाएगी? तीन बटे चार। और तीन बटे चार कितनी बार है? देखिए एक दो तीन बार है, तीन गुणे तीन बटे चार, दो सही एक बटे चार, यानी कि दो आपको संपूर्ण मिल रहा है, चार भाग में से एक भाग लिया जा रहा है, ठीक है। तो तीसरे के लिए बी वाला। समझ गए स्टूडेंट इस प्रश्न को? चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। चलिए स्टूडेंट, अब आप लोग प्रश्न संख्या तीन को ध्यान से देखिए। इसमें क्या कहा जा रहा है? गुणा करके न्यूनतम रूप में लिखिए और मिश्रित भिन्न में व्यक्त कीजिए, ठीक है। तो हमें गुणा करना है, गुणा करके हल करना है, इसको न्यूनतम रूप में लिखना है और मिश्रित भिन्न में भी व्यक्त करना है, ठीक है। चलिए हल करते हैं। अब आप लोग ध्यान से देखिए, अगर जब हम लोग भिन्नों का गुणा करते हैं, ठीक है, किसका गुणा करते हैं? भिन्नों का। भाई हमारे पास एक भिन्न होगी और हमारे पास क्या होगी? दूसरी भिन्न होगी। जब हम लोग एक भिन्न को दूसरे भिन्न से मल्टीप्लाई करेंगे, आप समझिए हमारे पास कोई एक भिन्न है ए अपॉन बी, कोई दूसरी भिन्न है सी अपॉन डी, ठीक है। हमें इस भिन्न को इससे गुणा करना है। तो कैसे करेंगे? देखिए ध्यान से सुनिए, जब हम भिन्नों का गुणा करते हैं तो क्या करते हैं? अंश को अंश से गुणा कर देते हैं, यानी कि ए को सी से गुणा करेंगे, हर को हर से गुणा कर देते हैं, बी को डी से गुणा करेंगे, ठीक है। इतनी बात समझ गए। अंश का गुणा अंश में, बटे में हर का गुणा हर में। अब जैसे अगर आपके पास कोई नंबर इस तरीके से लिखी गई है तो आप कहोगे कि ये भिन्न है या नहीं है। तो स्टूडेंट आप ध्यान से देखिए, इसे आप ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। अभी हम केवल एक ही मेथड से आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करवा देंगे, केवल कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अलग-अलग तरीके नहीं सोचने आपको। देखिए दो बटे एक लिख सकते हो ना, दो बटे एक का मतलब दो ही होगा। अगर आपके पास सात लिखा है तो सात बटे एक का मतलब सात ही, इसे सात बटे एक लिख सकते हो, इसका मतलब सात ही होता है, ये आपको जान लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए क्या दिया गया है, सात गुणे तीन बटे पाँच। तो हमने अभी आपको बताया अगर सात लिखा है तो सात को आप सात बटे एक लिख सकते हैं और गुणे में तीन बटे पाँच कर दीजिए। और अभी हमने कहा कि भाई जब आप भिन्नों का गुणा करते हो, एक भिन्न को दूसरे भिन्न से गुणा करते हो तो अंश को अंश में गुणा कर लेना है। यहाँ पर अंश क्या है? सात है। किससे गुणा करोगे सात को? इस वाले अंश से, तो इसका अंश क्या है? तीन है। बटे लगाइए, फिर क्या करेंगे? हर को हर से गुणा करेंगे, तो यहाँ पर वन है, वन का गुणा हम फाइव से करेंगे तो सात त्रिक इक्कीस और एक गुणे पाँच करोगे पाँच, तो क्या आ गया? इक्कीस बटे पाँच। लेकिन क्या हमारा यहीं पर सॉल्व हो गया? नहीं हुआ।
अभी हमें इसे मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त करना, ठीक है। तो चलिए मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त करते हैं, आपको सिखा दें मिश्रित भिन्न के रूप में कैसे करते हैं, समझिए। जैसे इसका मतलब क्या है कि पाँच से इक्कीस में भाग दिया जा रहा है, तो पाँच से आप इक्कीस में भाग दीजिए, ठीक है। तो कितनी बार जाएगा, चार बार। पाँच चौके क्या हो गया, बीस, इक्कीस में से बीस घटा एक आ गया। अब ध्यान से देखिए, इसे हम क्या लिखेंगे, चार सही एक बटा पाँच। कैसे लिखा, तो जो भी भागफल आएगा, भागफल हमारा कहाँ जाता है, सही में। जो शेषफल आएगा वो कहाँ पर जाएगा, अंश में। और जिस संख्या से हमने भाग दिया है वो हमारा कहाँ आएगा, हर में, ठीक है। ये हमारा क्या है, भाजक है। इसे हम भागफल कहते हैं, ये समझ जाइए। इसे हम शेषफल कहते हैं। ये हमारा भाजक होता है और इक्कीस हमारा क्या हो जाएगा, भाज्य हो जाएगा, ठीक है। ये बात पता है। तो मिश्र भिन्न के रूप में कैसे बदलेंगे, भागफल सही में जाएगा, शेषफल बटे भाजक हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या हो जाएगा, चार सही एक बटे पाँच। तो लिख दीजिए चार सही एक बटे पाँच। ये इसका क्या हो गया, मिश्रित भिन्न के रूप में हो गया, ठीक है। चलिए अब इसको आप सॉल्व करिए, हल करिए। अब आप कुछ देख रहे हो, यहाँ पर आपको हर दिख ही नहीं रहा, तो क्या करोगे, इसे आप अपनी समझदारी के लिए चार बटे एक कर लीजिए, गुणे एक बटे तीन करिए। अब अंश का गुणा अंश में, तो चार को एक से गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा, चार। एक को तीन से गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा, तीन, ठीक है। तुम्हारे पास क्या आ गया, तीन बटे चार। अब आप देखिए इसमें जब हमारा अंश, समझ लीजिए अंश बड़ा हो हर से, समझ गए, ये जो अंश है, अंश जब बड़ा हो हर से, तो इस केस में जो भिन्न होती है उसे हम मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज करते हैं। चेंज कर दीजिए। तीन का भाग आप चार में ले जाओगे, कितनी बार जाएगा, तीन एक के तीन, एक बार गया, तीन एक के तीन, एक चार। अब एक हमारा क्या हो रहा है, शेषफल। तो शेषफल को कहाँ लिखेंगे, अंश में, और ये जो भाजक है उसको नीचे लिख दीजिए। तो क्या हो गया, एक सही एक बटे तीन। तो ये हमारा मिश्रित भिन्न के रूप में हो गया, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब बार बार इसके नीचे आप बटे वन लिखोगे तो स्टूडेंट टाइम कंज्यूमिंग आपको लगेगा, ठीक है। अब आप समझ गए हैं कि ए अंश बनेगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, तो दो को हमने छः से मल्टीप्लाई किया बारह हो गया। यहाँ पर समझ लीजिए वन है तो वन को आप सेवन से मल्टीप्लाई किए तो सात आ गया, समझ गए ना।
चलिए बारह बटे सात आ गया। अब अंश बड़ा है, हर छोटा है, तो क्या करेंगे, मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज कर सकते हैं तो कर दीजिए। कितनी बार भाग जाएगा, सात एक के सात, दोबारा तो जाएगा नहीं, तो सात एक के सात, शेष कितना बचा, पाँच। आप लोग नॉर्मल मेथड जो भी हमने किया था वो कर सकते हैं, ठीक है। सात एक के सात, पाँच शेष बचा, तो शेषफल को यहाँ पर लिखिए, बारह हो गया बटे में सात हो गया। ये हमारा मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज हो गया। इसे क्या पढ़ेंगे, एक सही पाँच बटे सात। समझ गए। चलिए यहाँ पर करते हैं, अब आप इसको खुद ही कर ले जाएंगे। देखिए पाँच को दो से मल्टीप्लाई किया, पाँच दूनी दस, यहाँ पर अदृश्य रूप में वन मौजूद है, ठीक है, तो वन को हमने नाइन से मल्टीप्लाई किया, नाइन आ गया, दस बटे नौ आ गया। चलिए मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज कर सकते हैं, कर दीजिए। देखिए कितनी बार भाग जाएगा, नौ एक के नौ एक बार गया, नौ एक के नौ एक दस, शेष एक बचा बटे में नौ, एक सही एक बटे नौ, ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अब हम लोग इस पर चलते हैं और इसको हल करते हैं। डरना नहीं है आपको भिन्नों से, फटाफट सॉल्व करते जाना, ठीक है। देखिए दो को चार से मल्टीप्लाई किया आठ, अदृश्य रूप में यहाँ पर वन क्या है, मौजूद है, तो तीन को एक से मल्टीप्लाई कर दिए तीन, तो हमारे पास क्या आ गया, आठ बटे तीन। अब मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज कर सकते हैं, कर दीजिए। तीन दूनी छः, दो शेष बचा आठ बटे तीन, ठीक है, तीन दूनी छः दो आठ बटे तीन, हो गया काम। चलिए बेसिक मेथड से एक आपको और करके दिखाते हैं, नहीं तो आप भूल गए होंगे। पाँच बटे दो है गुणे छः को क्या लिख सकते हैं, छः बटे एक। अंश का गुणा अंश में, जब भिन्नों का गुणा करते हैं तो अंश को अंश से मल्टीप्लाई करते हैं, तो पाँच को हमने छः से मल्टीप्लाई किया, पाँच छः के तीस, दो को वन से मल्टीप्लाई किया तो दो एक के दो, इसको काट दीजिए, सरलतम रूप में करिए, दो एक के दो, दो पंद्रह में कितना हो जाएगा, तीस, तो हमारे पास क्या आ गया, पंद्रह बटे एक, तो पंद्रह बटे एक का मतलब पंद्रह ही होता है। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। ठीक है स्टूडेंट, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ आपको दिख रहा है, क्या दिख रहा है भाई, कुछ नहीं दिख रहा तो यहाँ वन लगा सकते हैं, लगा दीजिए। तो अंश को अंश से मल्टीप्लाई करिए, ग्यारह को चार से मल्टीप्लाई किया, ग्यारह चौके चौवालीस, एक सौ एक को एक को सात से मल्टीप्लाई किया, सात आ गया। मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज कर सकते हैं, चेंज कर दीजिए। कितनी बार जाएगा, छः बार, सात छंग बयालीस, शेष बचेगा दो चौवालीस बटे में सात, ठीक है।
आंसर हो गया। चलिए अब स्टूडेंट इसको हम थोड़ा अलग तरीके से दिखाते हैं आपको। क्या लिख सकते हो, बीस बटे एक गुणे चार बटे पाँच ना, इसको सरल करिए, देखिए काट दीजिए। देखिए बीस का भाग, भाई बीस में आप पाँच से भाग दे रहे हो, ऐसा हो सकता है, नहीं तो आप मल्टीप्लाई कर लीजिए। हमने क्या किया, बीस गुणे चार, अंश को अंश से गुणा किया, एक को पाँच से गुणा किया, पाँच आ गया, पाँच के पाँच, पाँच चौके बीस, चार चौके सोलह, ऐसे भी आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग इसके अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगला नंबर क्या है स्टूडेंट। इसका नौवां नंबर तेरह गुणे एक बटे तीन दिया गया है। तो भाई यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा तो वन लगा ही सकते हैं। अंश का गुणा अंश से, तो तेरह को वन से गुणा किया तेरह आ गया, वन को तीन से मल्टीप्लाई किया तो तीन आ गया, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखते हैं, पंद्रह तिया पैंतालीस बटे में पाँच, पाँच के पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, हमारे पास नाइन आ गया और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। और स्टूडेंट इस तरीके से जो हमारा क्वेश्चन नंबर तीन था, हमने क्वेश्चन नंबर तीन को क्या कर लिया है, सॉल्व कर लिया है। तो चलिए स्टूडेंट अब हम लोग प्रश्न संख्या चार पर चलते हैं। देखिए प्रश्न संख्या चार में क्या कहा जा रहा है, छायांकित कीजिए। अब हमें क्या करना है, छायांकित करना है। बक्सा ए के वृत्तों का एक बटा दो भाग। अब ये जो आप बक्सा ए आप देख रहे हो, देख लीजिए, बक्सा एक के वृत्तों का एक बटा दो भाग। अब आप लोग समझ रहे हैं, हमें एक गोले का एक बटा दो भाग नहीं करना है, इस पूरे बक्से में जितने वृत्त हैं उनका एक बटा दो। आप समझिए, जैसे कि आपके पास एक प्लेट है, समझ जाइए, चलिए हम समझाते हैं आपको। आप समझ जाइए, आपके पास एक प्लेट है और ये जो प्लेट है इसमें समझिए आप दस टॉफियां रखी गई, ठीक है, और ये ऐसे दस टॉफी रखी गई है। चलिए बना के हम आपको समझाते हैं। दस टॉफियां रखी गई हैं, तीन दो पाँच हो गई, छः सात आठ नौ दस, ठीक है, दो दो चार दो छः दो आठ, दस टॉफियां रखी गई हैं। अब आपकी मम्मी आई, मम्मी ने कहा बेटा आप आधी टॉफी ले लो। आप क्या दिमाग लगाओगे भाई, दस का आधा करोगे, भाई प्लेट में कितनी है, दस हैं, और आपको दस का आधा निकालना है, तो दस का आधा आप क्या करोगे, आप फटाफट क्या करोगे, पांच टॉफी अपनी जेब में भर लेंगे, ठीक है, पांच टॉफी आप अपनी जेब में भर लेंगे।
तो बचेगा कितना? पाँच बचेगा। अब जैसे ये प्लेट है, पूरा प्लेट है, आपकी मम्मी ने कहा आप प्लेट में जितनी टॉफियाँ हैं उनका आधा ले लो, तो आधा मतलब आप ये जो प्लेट में अगर दस है तो आप पांच टॉफी उठाओगे ना, ऐसा ही करेंगे। अब यहाँ पर आप समझिए, अब इसको आप समझिए हमारी क्या है, एक तस्तरी है, इसमें ये समझिए क्या है, टॉफियाँ ही हैं, वृत्त है यानी कि आप समझ लीजिए टॉफियाँ हैं। आपको एक बटा दो भाग लेना है। अब देखिए सबसे पहले कितनी टॉफियाँ हैं, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह है, तो बारह का एक बटे दो, बारह का आधा अगर हम आपसे कहें तो आप क्या करोगे, बारह का एक बारह भाग है, देख लीजिए बारह है, बारह का कितना करना, एक बटे दो। तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा देख लीजिए, अगर आप नहीं समझ पा रहे हो तो ऐसे करना है। बारह है पूरा तस्तरी में और बारह का एक बटो दो करना है, तो दो एक के दो, दो छंग बारह, यानी कि छः आपके पास बचेंगे। छः गोलों को आपको क्या करना है, कलर्ड करना है, कर दीजिए। एक वृत्तों का एक बटा दो भाग, देखिए एक बटा दो भाग हमें कलर्ड करना है। अब देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः हमने कलर्ड कर दिया, एक दो तीन चार पाँच छः, भाई बारह था छः कलर्ड कर दिया, छः ही बचा। एक बटे दो भाग कलर करना था, हमने एक बटा दो भाग कलर कर दिया है। इसमें देखिए बक्सा बी के त्रिभुजों का एक दो बटा तीन, त्रिभुजों का दो बटा तीन, कितने त्रिभुज हैं, तीन तीन छः तीन नौ त्रिभुज हैं, ठीक है, कितने त्रिभुज हैं, नौ, तो नौ को कितना लेना है, नौ का दो बटे तीन, ठीक है भाई मल्टीप्लाई करिए नौ का दो बटे तीन, देखिए नौ दूनी अट्ठारह बटे में तीन, तीन के तीन, तीन छः अट्ठारह, इसका मतलब आपको कितना कलर करना है, छः, कर दीजिए कलर, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, तो दो बटा तीन हो गया। चलिए इसमें देखते हैं, बक्सा सी के वर्गों का, वर्गों का तीन बटे पाँच भाग, ये जो वर्ग है इसमें जो वर्ग है इनका तीन बटे पाँच भाग कलर करना, कितने भाग हैं, दो दो चार एक पाँच दस पंद्रह हैं, और पंद्रह का हमें कितना कलर करना है, देखिए पंद्रह का कितना भाग कलर करना है, तीन बटे पाँच, तो पंद्रह का का मतलब होता है गुणा, पंद्रह का तीन बटे पाँच अगर हम ले रहे हैं तो पंद्रह गुणे तीन बटे पाँच होगा, पाँच एक के पाँच, पाँच तीन पंद्रह, तीन तो इक्यानवे, तो हमें कितना भाग कलर करना है, नौ भाग, नौ वर्ग, नौ वर्ग आप कलर कर दीजिए, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया, सात आठ नौ में कलर करना था, तो ठीक है मैंने ऐसे कलर कर दिया है।
चलिए अब हम अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर पाँच को आप लोग ध्यान से देखिए। अब देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या कहा जा रहा है, चौबीस का एक बटे दो। का का मतलब क्या आप समझोगे, गुणा, ठीक है। अगर कहा कहा जा रहा है चौबीस का एक बटे दो तो इसका मतलब आप क्या समझोगे, चौबीस का का मतलब होता है गुणा एक बटे दो, आपको ऐसे लिख देना है। अब भिन्नों का गुणा करना तो हमने आपको सिखाई दिया, आप कैसे करोगे, आप नहीं समझ पा रहे हो क्या करोगे, आपका दिमाग चकरा रहा है, तो क्या करोगे, बटे में वन लगा दीजिए, कहीं भी आप बटे में वन लगा सकते हैं, वन समझिए कहीं भी आप लगा दो मल्टीप्लाई के साथ, ठीक है। अब गुणा करेंगे अंश का अंश में गुणा, तो चौबीस गुणे वन करेंगे तो चौबीस हो जाएगा, वन गुणे दो करेंगे दो हो जाएगा, ठीक है। अब दो बटे चौबीस, दो से चौबीस में भाग देना, भाग दीजिए कितनी बार जाएगा, दो एक के दो, दो दूनी चार, बारह आ गया, लिख दीजिए, हो गया आंसर। छियालीस का एक बटे दो लेना है आपको, छियालीस का का मतलब होता है गुणा एक बटे दो, तो छियालीस बटे में एक लिख सकते हो, गुणे में एक बटे दो, तो छियालीस को एक से मल्टीप्लाई करोगे छियालीस बटे दो, दो से काटोगे तो दो दूनी चार, दो तिया छः, ये आंसर हो गया। अट्ठारह का दो बटे तीन लेना है आपको, चलिए लेते हैं अट्ठारह का दो बटे तीन, देखते हैं क्या आता है। तो का का मतलब गुणा होता है, अट्ठारह गुणे दो बटे तीन करोगे, आपको पता है ना यहाँ दृश्य रूप में वन विद्यमान है, तो अंश को अंश से गुणा कर लीजिए, अट्ठारह को दो से मल्टीप्लाई किया, अट्ठारह दूनी छत्तीस बटे में तीन, तीन से छत्तीस को काटा, तीन एक के तीन, तीन दूनी छः, बारह आ गया, आंसर हो गया। यहाँ पर सत्ताईस का दो बटे तीन लेना है आपको, कैसे करोगे, सत्ताईस का का मतलब होता है गुणा दो बटे तीन करिए, सत्ताईस को दो से अंश को अंश में गुणा करिए, यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा तो वन होता ही है, तो अंश का गुणा अंश में, सत्ताईस गुणे दो किया आपने चौवन आ गया, चौवन बटे तीन, तीन से काट दिया तो बीस तक पहाड़ा आपको याद ही होगा ना, तो तीन गुणे अट्ठारह करोगे कितना आ जाएगा चौवन, या फिर तीन एक के तीन दो पाँच, ये हो गया चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है। अगर आप इस तरीके से भाग नहीं दे पा रहे तो जैसे आप लोग कक्षा पाँच में छः में भाग देते थे नॉर्मल मेथड, उससे कर लेना। चलिए इसको हल करते हैं। वैसे आप लोग ये वाला तरीका सीख लीजिए, लॉन्ग मेथड से आपको थोड़ी सी समस्या आएगी, ज़्यादा लिखना पड़ेगा, ठीक है। देखिए क्या लिखा गया, सोलह का तीन बटे चार, क्या करोगे, सोलह गुणे तीन बटे चार, यही लिखोगे ना, हल करिए, चार के चार, चार चौके सोलह, चार तिया बारह, हो गया आंसर। देखिए यहाँ पर क्या है, छत्तीस का तीन बटे चार है, का का मतलब होता है गुणा, क्या लिखोगे, छत्तीस तीन बटे चार, भाई यहाँ पर वन लगाओगे, छत्तीस को तीन से मल्टीप्लाई करोगे, छत्तीस तिया कितना होता है, एक सौ आठ बटे में चार। अगर आप यहीं पर नौ टाइम काट देते, चार नवाई छत्तीस, नौ त्रिक सत्ताईस आ जाता। लेकिन चलिए हम थोड़ा सा डिटेल में आपको समझा रहे हैं। काटिए, चार दूनी आठ, दो दस, अट्ठाईस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, तब भी सत्ताईस ही आ गया, हो गया आंसर। तो जो भी तरीका सुलभ लगे वही कर लो।
ठीक है, बीस का चार बटे पाँच है, गुणा लगाइए चार बटे पाँच, पाँच एक के पाँच, पाँच चौके बीस। अब ये तो कट गया, यहाँ पर चार बचा गुणे चार, तो चार गुणे चार का मतलब सोलह हो गया आंसर। ठीक है, यहाँ पर देखिए पैंतीस का चार बटे पाँच है तो पैंतीस गुणे चार बटे पाँच, पाँच से काटोगे पाँच एक के पाँच, पाँच सते पैंतीस, बचा क्या सात गुणे चार, सात गुणे चार का मतलब क्या हो जाएगा अट्ठाईस। समझ पा रहे हैं स्टूडेंट आप लोग? चलिए अब हम लोग इसके अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो प्रश्न संख्या छः, ठीक है, ये आपको थोड़ा सा कुछ अलग तरीके से दिख रहा होगा, लेकिन कोई बात नहीं, डरना नहीं है, चीज़ों को आराम से करना है। चलिए अब इसमें सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखिए पाँच सही एक बटे पाँच ऐसा लिखा गया है। समझिए हमको गुणा करना है, तीन को गुणा करना है पाँच सही एक बटे पाँच से, तो क्या आप ऐसे गुणा कर पाएंगे? आप कहोगे नहीं, अब तक तो हमने ऐसा सीखा ही नहीं है, तो कैसे करेंगे बताइए। देखिए अभी अभी हमने सीखा था कि अगर हमारे पास कोई भी भिन्न दी गई है, ऐसी भिन्न जिसका जो अंश है वो बड़ा है किससे, हर से, तो हम क्या करते थे, उसको मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज कर लेते थे। जैसे इसको आप चेंज करके दिखाइए, क्या करते थे, दो दूनी चार एक पाँच बटे दो, दो सौ एक बटे दो लिख सकते थे। अब जब हम इससे ए लिख सकते हैं तो हम इससे ए भी लिख सकते हैं, समझ गए। जैसे हम यहाँ से यहाँ चले गए तो भाई वहां से यहाँ भी हम आ सकते हैं। कैसे देखिए, हम ए हमारा क्या होता है भागफल, ठीक है, ए हमारा क्या होता है शेषफल, और ए हमारा क्या होता है भाजक, ये आपको पता है ना। तो हम करेंगे क्या, भाजक गुणे भागफल करेंगे, लिख लीजिए भाजक गुणे भागफल धन शेषफल बटे में भाजक कर देंगे। तो जो हमारी मिश्रित भिन्न है वो भिन्न के रूप में, जैसे ये जो मिश्रित भिन्न है, ठीक है, ये जो मिश्रित भिन्न है इस भिन्न के रूप में चेंज हो गया। देखिए मिश्रित भिन्न के रूप में क्या है, पांच सही एक बटे पांच, यही है। अब हम चाह रहे हैं इसको भिन्न के रूप में लिखना, तो कैसे लिखेंगे, हमने कहा भाजक, तो भाजक यहाँ पर यही है, भाजक पांच है, यानी कि जो बटे में है, ठीक है, भाजक है, तो पांच है, पांच को मल्टीप्लाई करना किससे, भागफल से। भागफल क्या है, पांच है, प्लस क्या करना, शेषफल, शेषफल कितना है, वन है, वन रखा, बटे में भाजक क्या है, पांच है। भाई आपको पांच से पांच से गुणा करना, पांच पचे पच्चीस, एक जोड़ देना छब्बीस बटे में पांच। देखिए भिन्न के रूप में चेंज होगा कि नहीं होगा, हो गया ना।
बात समझ गए? एक फॉर्मूला आप लोगों को ध्यान में रखना है। अगर आप लोग चाहते हो फॉर्मूला के बंधन से मुक्त होना तो क्या करोगे? समझिए, ऐसे आपको लिखा गया है तो आप दो दूनी चार करिएगा, दो दूनी चार, एक पाँच बटे में दो हो गया। या फिर ऐसे लिखा गया दस सही तीन बटे चार, कैसे करोगे? इस चार को गुणा करोगे दस से। देखिए फॉर्मूला ही अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन फॉर्मूला बार बार लिखेंगे नहीं। चार दहम चालीस, चालीस में तीन जोड़ा तिरालीस बटे में चार। अगर इस तरीके से लिखा आठ सही तीन बटे दो, तो क्या करोगे? दो अठे सोलह, सोलह में तीन जोड़ा उन्नीस बटे में दो, हो गया भिन्न में चेंज। ठीक है, अब आप लोग सीख गए होंगे। चलिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, जो भी तरीका आपको सुलभ लगे उसी तरीके का इस्तेमाल करना। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो चीज़ें आपसे आसानी से होने लगी। ठीक स्टूडेंट, चलिए ध्यान से देखिए। अब इसको भिन्न के रूप में बदलिए, पाँच पचे पच्चीस, एक छब्बीस बटे में पाँच। तरीका हमने आपको सिखा दिया। अब ऐसा तो गुणा आप करना जानते ही हैं, कैसे करेंगे? तीन को छब्बीस से गुणा करेंगे तो छब्बीस दूनी बावन, छब्बीस तीन अठहत्तर होता है। ठीक है, बटे में पाँच, यही हो गया आंसर। गुणा कीजिए और मिश्रित भिन्न के रूप में बदलिए। इसको मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज करना कर दीजिए। कैसे करेंगे? पाँच एक के पाँच, दो सात, ये हो गया अट्ठाईस, पाँच पचे पच्चीस, तीन अट्ठाईस, देखिए तीन शेष बचा बटे में पाँच, तो मिश्रित भिन्न के रूप में हो गया। चलिए इसको हल करते हैं। पाँच गुणे छः सही तीन बटे चार, कैसे करोगे? चार छंग चौबीस में तीन जोड़ा सत्ताईस बटे में चार, और पाँच को सत्ताईस से गुणा करिए, सत्ताईस चौका एक सौ आठ होता है और सत्ताईस पंचे एक सौ पैंतीस होता है। ठीक है, तो आ गया एक सौ पैंतीस बटे चार। इसको मिश्रित भिन्न के रूप में करना कैसे करोगे? चार से इसमें भाग दीजिए, चार तिया बारह, एक तेरह, एक यहाँ लाख चिपकाई हो गया पंद्रह। ठीक है, तो चार तिया बारह, तीन पंद्रह बटे में पाँच, तैंतीस सही तीन बटे पाँच, तैंतीस पंचे एक सौ पैंसठ, तो क्या हो जाएगा? तैंतीस सही तीन बटे चार। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखते हैं क्या दिया गया। सात गुणे मिश्रित भिन्न के रूप में सबसे पहले भिन्न बनाइए, चार दूनी आठ एक नौ बटे में चार, सात नवाई तिरसठ बटे में चार, मिश्रित भिन्न के रूप में जाएंगे चार से तिरसठ में भाग दीजिए, चार एक के चार, दो छः तेईस हो गया, चार पंचे बीस, तीन तेईस, ठीक है, तीन शेष बच रहा है, तो पंद्रह चौका साठ, तीन तिरसठ बटे चार सही है, चेक कर सकते हैं। चलिए हल करते हैं डी नंबर को। अब आप लोग स्टूडेंट सीख गए होंगे।
तीन छके अठारह, एक उन्नीस बटे में तीन, और उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस तिया सत्तावन, उन्नीस चौक छिहत्तर बटे में तीन। पहाड़ी आपको याद होनी चाहिए बीस तक। तीन से काटिए, तीन दूनी छः, एक सात, ठीक है, ये हो गया सोलह, तीन पचे पंद्रह, एक सोलह बटे में तीन, शेष भाजक। चलिए यहाँ पर ध्यान देते हैं, चार तिया बारह, एक तेरह बटे में चार गुणे छः, देखिए कट रहा ना, काट दीजिए, दो दूनी चार, दो तिया छः, तेरह तिया उनतालीस बटे में दो काटिए, दो एक के दो, एक तीन, ये हो गया अट्ठारह, दो नवा अट्ठारह, एक उन्नीस बटे दो, हो गया सॉल्यूशन। चलिए यहाँ पर चलते हैं, मिश्रित भिन्न है, भिन्न के रूप में चेंज करिए, पाँच तिया पंद्रह, दो सत्रह बटे में पाँच गुणे में आठ, सत्रह अट्ठे कितना होता है, एक सौ छत्तीस बटे में पाँच, पाँच से काटिए, पाँच दूनी दस, तीन तेरह, ये हो गया छत्तीस, पाँच सते पैंतीस, एक छत्तीस बटे में पाँच, ठीक है, हो गया आंसर। इस तरीके से जो हमारा क्वेश्चन नंबर छः था, हमने क्वेश्चन नंबर छः को हल कर लिया है। चलिए स्टूडेंट हम लोग क्वेश्चन नंबर सात पर चलते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर सात को भी आप कर सकते हैं, मल्टीप्लाई ही करना है। कहा जा रहा है ज्ञात कीजिए, क्या ज्ञात करना, देखिए दो सही तीन बटा चार का एक बटे दो, तो का का मतलब होता है गुणा, तो दो सही तीन बटे चार गुणे एक बटे दो यही होगा। और इसको कैसे कर सकते हैं, देखिए मिश्रित भिन्न के रूप में है, इसको भिन्न के रूप में चेंज करिए, चार दूनी आठ, तीन ग्यारह बटे में चार गुणे में एक बटे दो, अंश का गुणा अंश में, तो ग्यारह गुणा एक करेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, चार गुणा दो करेंगे आठ हो जाएगा, यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। जब मिश्रित भिन्न के रूप में चेंज करने के लिए नहीं बोला तो ऐसे रहने दीजिए, कोई दिक्कत है नहीं। देखिए नौ चौक छत्तीस, दो अड़तीस बटे में नौ का एक बटे दो, का का मतलब गुणा होता है, गुणा कर दीजिए। देखिए अड़तीस गुणे वन करेंगे तो अड़तीस, और नौ गुणे दो करेंगे अट्ठारह, ठीक है, नौ गुणे दो रहने दीजिए, क्यों देखिए दो एक के दो काटिए इसको, आ जाएगा उन्नीस, तो हमारे पास क्या आ गया उन्नीस बटे नौ। हम लोग सरल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप समझिए हमारे पास इस तरीके से अगर दिख रहा है तो दो एक के दो, दो दूनी चार काट सकते हैं एक बटे दो, सेम संख्या से। जैसे कोई भिन्न है उस भिन्न में अंश और हर में समान संख्या से गुणा कर सकते हैं, समान संख्या से भाग दे सकते हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखना है।
छः तिरिक अट्ठारह पाँच तेईस बटे में छः का का मतलब गुणा पाँच बटे आठ, ठीक है। हमको कहीं कुछ कटता हुआ नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, कोई बात नहीं, अंश को गुणा अंश से करिए, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह, ठीक है, पाँच या पंद्रह पाँच हासिल एक, पाँच दो दस एक ग्यारह, छः अठे अड़तालीस, ऐसे आपको करना है। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में करना, आप लोग सारे डाउट्स में आपको क्लियर कर देंगे। नौ सही दो बटे तीन है तो तीन नवा सत्ताईस दो उनतीस बटे में तीन का का मतलब गुणा हो जाएगा पाँच बटे आठ। देखिए कुछ कट रहा नहीं कट रहा तो उनतीस को पाँच से मल्टीप्लाई करिए तो उनतीस पंचे कितना हो जाएगा एक सौ पैंतालीस। देखिए पाँच नौ पैंतालीस के पाँच हासिल चार, पाँच दूनी दस चार चौदह, तीन अठे चौबीस, हो गया हमारा आंसर। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो क्वेश्चन नंबर आप आठ को ध्यान से देखिए। विद्या और प्रताप पिकनिक पर गए, ठीक है। उनकी माँ ने उन्हें पाँच लीटर पानी वाली एक बोतल दी। विद्या ने कुल पानी का दो बटे पाँच भाग उपयोग किया, शेष पानी प्रताप ने पिया। समझिए कि ये जो विद्या और प्रताप थे पिकनिक पर गए और इनकी जो माता जी थी, इनकी माता जी ने इन्हें एक बोतल दिया, पानी पीने वाला बोतल दिया, ठीक है। और ये जो पानी वाला बोतल, इसमें कितना लीटर पानी है? पाँच लीटर पानी है। विद्या ने कुल पानी का दो बटे पाँच, कुल पानी कितना है? पाँच लीटर है। पाँच लीटर का दो बटे, देखिए कुल पानी का दो बटे दो, दो बटे पाँच का मल्टीप्लाई देखा, पाँच लीटर का दो बटे पाँच कितना हो जाएगा? दो आ गया। विद्या ने कुल पानी का दो बटे पाँच उपयोग किया तो पाँच का दो बटे पाँच क्या हो गया? दो लीटर। यानी कि विद्या ने कितना पानी पिया? दो लीटर। लिखिए, विद्या द्वारा उपयोग किया गया पानी, ठीक है। चलिए इसको हम एकदम बेस्ट तरीके से लिख देते हैं। कितना उपयोग किया विद्या ने? कुल पानी का दो बटे पाँच, कुल पानी कितना है? पाँच लीटर। का का मतलब गुणा दो बटे पाँच, तो पाँच गुणा दो बटे पाँच यानी कि दो लीटर। तो यहाँ पर भी लिख दीजिए, विद्या द्वारा उपयोग किया गया पानी, ठीक है स्टूडेंट। चलिए, विद्या ने कितना पानी पिया? तो भाई दो लीटर पानी पिया विद्या ने। पानी की कुल मात्रा का कितना भिन्न प्रताप ने पिया? लेकिन प्रताप द्वारा पिए गए पानी का भिन्न, अब आप बताइए कैसे निकालोगे, सोचिए और बताइए। देखिए पाँच लीटर पानी था, विद्या ने दो लीटर पानी पी लिया, कितना बचा? तीन लीटर। बताइए कितना बचा? तीन लीटर पानी बचा है, पूरा पानी पाँच लीटर, पूरा पानी पाँच लीटर, तो तीन लीटर किसने पिया? भाई पाँच में से तीन ले रहे हैं, जितना होता है टोटल नीचे लिखते हैं हर में, और जितना लेते हैं उतना अंश में लिखते हैं, तो पाँच तो इसने पी लिया है, और पाँच में से दो माइनस करना है क्योंकि दो तो विद्या ने पी ही लिया है, तो बचा कितना? तीन बटे पाँच, ये आंसर हो गया। समझ गए? पाँच माइनस दो करेंगे क्योंकि दो लीटर तो विद्या ने पी लिया है, जो पानी बचेगा वही प्रताप पिएगा, तो पाँच में से जब हम दो घटाएंगे तो हमारे पास कितना आएगा? तीन। अब तीन लीटर प्रताप पी रहा है, कितने में से? पाँच लीटर में से, तो भिन्न क्या हो जाएगी? तीन बटे पाँच, यही आंसर हो गया। तो स्टूडेंट इस तरीके से जो हमारी प्रश्नावली थी, इस प्रश्नावली के सारे सवालों को हमने सॉल्व किया। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, thank you. और हाँ, अगली प्रश्नावली देखने के लिए आप लोग तैयार रहिए। Thank you.